तो सर आज हम लेबर की आ, लेबर कर रहे हैं। स्टैंडर्ड की आज हमारी तीसरी क्लास है। और तीसरी क्लास के अंदर हमने क्या क्या कर लिया क्या क्या नहीं करा वो देखेंगे। हमने लास्ट क्लास तक इसको पूरा कवर कर लिया था। हमने आज जो हम देखने वाले हैं सर लेबर वेरिएंस। सबसे पहले तो लेबर के अंदर क्या क्या पार्ट होने वाला है। सेम बिल्कुल सेम है सर बिल्कुल। अगर आपको ये आ गया ना तो समझो लेबर आ गया। अभी आप देखोगे सर ये तो बिल्कुल सेम ही है, बस ओवरहेड में बदलाव हो जाता है। जिसको मटेरियल आता है वो उस बच्चे को मैं कहूँगा भाई तुझे लेबर आता है, अगर तूने लेबर छोड़ दिया तो तू बड़ा मतलब कि मान के चलो क्या बोलूँ मैं उसके लिए, कोई शब्द नहीं है मेरे पास बोलने के लिए। तो सर इसके अंदर भी लेबर वेरिएंसेस के अंदर देखा जाए तो एक तो होगा labour cost variance. Labour variances में अगर देखा जाए तो लेबर वेरिएंसेस कह लो, लेबर कॉस्ट वेरिएंसेस कह लो। ये क्या होगा सर, ये होगा हमारा स्टैंडर्ड लेबर कॉस्ट माइनस में एक्चुअल लेबर कॉस्ट। थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज़ कर रहा हूँ बट मैं बोलता जा रहा हूँ, तो जब कभी भी आप वीडियो इसको देखें तो रोक करके आप लिख लेना, क्योंकि मैं थोड़ा सा फॉर्मूला को एक ही पेज पे दिखाना चाहता हूँ ताकि हमारा प्रेजेंटेशन ख़राब ना हो। ठीक है सर, यानी आप फॉर्मूला देखना चाहो तो यहाँ पे जहाँ पे क्वांटिटी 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 प्राइस तो वही रहेगा, जहाँ पे क्वांटिटी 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 होगा वहाँ पे आपका लग जाएगा आवर आवर। तो सबसे पहले हम बात करें ना लेबर की, तो लेबर में क्या यूज़ होता है हमारा। लेबर का हम उसका एक आवर चेक करते हैं और दूसरा उनका रेट होता है, लेकिन उनका रेट होता है वेज रेट। तो लेबर ने, हमने सोचा कि भैया तू, मैंने एक लेबर से पूछा कि भाई तू आ, एक यूनिट है, एक प्रोडक्ट है, कैलकुलेटर मान लेते हैं, कैलकुलेटर कितनी देर में बना देगा? उसने बोला सर इस कैलकुलेटर को पूरा फिटिंग विटिंग करने में एक घंटे का टाइम लगेगा। मैंने बोला चल ठीक है, आठ घंटे का टाइम लगा तो तू आठ घंटे में आठ कैलकुलेटर प्रिपेयर करके दे देगा। मेरा अजम्पशन था, तो दैट इज स्टैंडर्ड. तो स्टैंडर्ड लेबर आवर कितना है, आठ घंटे में आठ यूनिट प्रोडक्ट करेगा। लेकिन अब एक्चुअल में क्या हो सकता है, एक्चुअल में हो सकता है वो दस बना दे और एक्चुअल में हो सकता है वो पांच ही बना पाए। तो सेम जैसे वहां मटेरियल था, यहां पे लेबर का क्या रहेगा, आवर रहेगा।
रेट में ओवर टाइम वगैरह भी देना पड़ सकता है इसके अंदर। एक आइडल टाइम होता है सर इसके अंदर। आइडल टाइम क्या होता है कि लेबर बहुत समय में लेबर खाली बैठ जाते हैं। अब खाली बैठने का लेबर का रीज़न क्या होता है? ड्यू टू आपका लाइट चला गया, लेबर खाली बैठा है, ड्यू टू लेबर बीमार हो जाता है, या फिर वो लंच में ज़्यादा टाइम या बातों में लगा दिया, तो आइडल टाइम तो होना डेफिनेटली फिक्स ही है। तो हम पहले ना एक फार्मूला लिख लेते हैं, और फार्मूला या मैं फार्मूला तो बाद में लिखूंगा पहले की तरह। पहले हम ऐसा करते हैं कि सिंपली क्या क्या निकालेंगे। एक निकालेंगे हम labour rate variance, labour rate variances, rate variances. Sir labour rate variances को मैं शॉर्ट में बोलूंगा लेबर रेट वेरिएंसेस, यानी सर जो हमारा कॉस्ट में चेंजेस आता है उसके दो लोग जिम्मेदार फिर से, या तो रेट की वजह से हमारा कॉस्ट फर्क आ गया होगा लेबर का, या फिर दूसरा हमारा वहां पे क्या होता था रेट के बाद होता था मटेरियल, देखो रेट के बाद होता था मटेरियल यूसेज, लेकिन लेबर यहाँ पे यूसेज नहीं ले सकते। लेबर को यहाँ पे हम क्या लेंगे सर, यहाँ पे लेबर का एफिशिएंसी चेक करेंगे। है वही सर, देखो कुछ बातें ना पढ़ने पढ़ाने वाली बात है कि कुछ लोग हर चीज़ को एकदम अलग अलग तरीके से प्रेजेंट करते हैं। मैं तो बोलता हूँ भैया सीधा एक ही चीज़ है, क्यों अपना दिमाग ज़्यादा इसमें लगा रहे हैं हम। तो जहाँ पे हमारा यूसेज आता था तो लेबर को यूज़ थोड़ी कर सकते हैं हम, तो उसका एफिशिएंसी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा दूसरा लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस। मैं आगे इसको लेके जाऊंगा धीरे धीरे, तो अभी तो इसकी तो बात कर ही नहीं रहे। लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, सर इसको शॉर्ट फॉर्म में कुछ बोलेंगे क्या हम? बिल्कुल, मैं एक नाम दे देता हूँ इसका, लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, ठीक है। अब बात करें सर फॉर्मूले का, एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला है। आप एफिशिएंसी के अंदर क्या है हमारा, रेट में क्या है, स्टैंडर्ड प्राइस और एक्चुअल प्राइस। तो यहाँ प्राइस ना हो के प्राइस की जगह पे हम लेबर को देते हैं वेज रेट। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज होने वाला है सर, क्या करेंगे यूज, सॉरी, यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज करेंगे सर आपको खुद भी पता चल जाएगा। यहाँ पे था स्टैंडर्ड प्राइस, तो यहाँ होगा स्टैंडर्ड रेट माइनस यहाँ था एक्चुअल प्राइस, यहाँ पे होगा एक्चुअल रेट। यहाँ पे था एक्चुअल क्वांटिटी, यहाँ पे होगा एक्चुअल our.
मैं बोलता जा रहा हूं, आप लिखते जाएंगे मेरे पास, क्योंकि मैं चाहता हूं कि एक ही जगह फॉर्मूला हो। एब्रीविएशन में हर जगह लिखता जाऊंगा इसका। एसआर का मतलब है आपका standard rate, H A H का मतलब है एक्चुअल आर, ए आर का मतलब है एक्चुअल रेट, और अभी हम यूज भी करेंगे एस एच का मतलब होगा स्टैंडर्ड आर। तो मैं लिख रहा हूं, हालांकि वैसे तो आपको पता चल जाएगा सर। ओके सर, ये कैसे निकलेगा? देखो मैंने कहा ना आपको आता है, मैंने अभी अभी कहा कि सर आपको आता है ये। तो चलिए अगला फॉर्मूला देखिए, ये याद तो मतलब ये भी। इसके अंदर क्या होगा सर? इसके अंदर ये वाला पॉइंट है, यहां पे लेते थे स्टैंडर्ड क्वांटिटी, यहां पे लेंगे स्टैंडर्ड आर. यहां पे लेते थे एक्चुअल क्वांटिटी, यहां पे माइनस करेंगे एक्चुअल आर, और यहां स्टैंडर्ड प्राइस था तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे? स्टैंडर्ड रेट से, स्टैंडर्ड रेट से। सर हम लेबर वेरिएंसेस क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि लेबर हमने जितना अंदाजा लगाया था, जितना अंदाजा लगाया था कि भैया मैं वेजेस दूंगा दो हज़ार रुपये, लेकिन एक्चुअल वेजेस अठारह सौ दिया, तो क्या वजह है? या तो रेट का कम फर्क पड़ गया होगा, या उसने जल्दी काम कर दिए होंगे मेरा काम, दो ही बातें हो सकती हैं। अगर आपने जल्दी काम कर दिया, अगर एक ही लेबर काम करवा रहे हो आप, तब तो कोई इतना ही सवाल खत्म हो जाता है, लेकिन एक से ज़्यादा लेबर काम कर रहा है, स्किल्ड वर्कर, अनस्किल्ड वर्कर, या फिर कुछ ऐसे वर्कर अलग अलग। तो यहाँ पे दो बातें निकल के आई थी वेरिएंसेस में, मिक्स में। यहाँ पे सर दो की जगह पे तीन बातें वेरिएंसेस में निकल के आ जाएंगी, यहाँ पे दो के बजाय तीन आ जाएंगे, बड़ी सिंपल सी बात है सर। अच्छा सर यहाँ तीन आ जाएंगी, यस, तीन कौन कौन सी वो भी देख लेते हैं सर। बहुत आसान चैप्टर है ये, लोगों ने इसको प्रैक्टिस ना करके बहुत मुश्किल बना दिया है। तीन आ जाएंगे। पहला क्या था? मटेरियल मिक्स वेरिएंस, तो यहाँ पे होगा लेबर मिक्स वेरिएंस, क्योंकि लेबर मिक्स होगा ना कि सारे तरह के लेबर होंगे। चलिए सर फॉर्मूले की बात कर लेते हैं। कहता है रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी, तो यहां पे होगा रिवाइज क्वांटिटी के जगह पे क्या आ जाएगा? Standard hour minus actual quantity, तो माइनस एक्चुअल आर इनटू में स्टैंडर्ड प्राइस, तो यहां पे हो जाएगा हमारा actual sorry standard hour, standard rate S R.
सर एक मजे की बात देखिएगा कि इसमें ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे रेट है और रेट स्टैंडर्ड है, तो इससे जितने भी निकलेंगे ना, जितने भी निकलेंगे इससे पार्ट सब में स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई होगा। चाहे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, स्टैंडर्ड प्राइस है, ये निकला स्टैंडर्ड प्राइस से मल्टीप्लाई, ये निकला स्टैंडर्ड प्राइस से मल्टीप्लाई, बस ये फर्क है। थोड़ा सा रिमाइंड रखने का टेक्निक है कि सर इसमें से क्योंकि स्टैंडर्ड रेट से तो जितने भी निकलेंगे इसी से मल्टीप्लाई होगा। दूसरा क्या था, था मटेरियल यील्ड, यहाँ पे लेबर यील्ड वेरिएंस आ जाएगा। मेरे हिसाब से आप लोगों को जो बच्चे पढ़ रहे हैं, सर इधर आ जाओ, अब क्या आएगा यहाँ पे labour yield variance, variance labour yield variance का फॉर्मूला क्या होगा, यहाँ पे था स्टैंडर्ड क्वांटिटी, तो सर यहाँ होगा स्टैंडर्ड आवर, यहाँ पे था रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस होगा revise standard, revise standard hour, into में तो आपको पता ही है कि स्टैंडर्ड रेट आएगा हर जगह। चलिए सर नेक्स्ट इज, और हम इस चैप्टर को पूरी कोशिश करेंगे, आज है मंगलवार, फ्राइडे तक ख़त्म कर पाए इस चैप्टर को। अगला है आइडल। अगर अगली हम बात करें तो यहाँ पे एक और पार्ट ऐड हो जाता है सर। क्या पार्ट ऐड हो जाता है, क्योंकि लेबर ना खाली समय निकालता है तो आइडल आवर होता है। आइडल आवर का मतलब आ, उसने लगाए 200 घंटे, लेकिन काम हुए, मान लेते हैं एक लेबर है, एक लेबर है, उसने 200 घंटे लगाए, लेकिन एक्चुअल में जो काम किया वो 180 घंटे करे। लेबर पूरा मेरे ऑफिस के अंदर 200 घंटे बैठता है, लेकिन एक्चुअल जो काम किया उसने 180 घंटे। तो आप बताओ ऐसा कितना समय है जिसमें खाली बैठा रहा, ऐसा कितना समय है जिसमें उसने मेरा काम ही नहीं करके दिया, खाली बैठा रहा, बताओ ऐसा कितना समय है जिसमें खाली बैठा रहा? 20 घंटे। साक्षी ने बोला 20 घंटे। तो सिंपल सी बात है, ये जो 20 घंटे ना, इसको आइडल बोलते हैं। बहुत लोग ना आइडल वर्ड से आ, बहुत भारी वर्ड है तो ऐसा सोचते हैं। तो भैया सीधी सी बात है, हम सिंपल लैंग्वेज में बात करते हैं। आइडल आवर वो होता है जिसमें हमारा लेबर कुछ काम नहीं करता, बिल्कुल बैठा रहता है, लेकिन बोलता है सैलरी चाहिए इसकी हमें, ठीक है। तो सर Our inefficiency, दीपक का कहना है आवर इनएफिशिएंसी। दीपक मैं समझा नहीं। कंट्रोल वेरिएंस अलग है, कंट्रोल वेरिएंसेस अलग है, वो निकालेंगे हम। कंट्रोल वेरिएंसेस अलग है, वो अलग टॉपिक है। यहाँ पे तो सिर्फ मैंने कॉस्ट करा है, फिर सेल करेंगे तो देखिए अभी धीरे धीरे चीज़ें आती जाएंगी तो पता चलता रहेगा। कंट्रोल वेरिएंस अलग है, वो तो सारे फॉर्मूले बेस वो भी है। तो यहाँ पे आइडल, इसको थोड़ा इधर कर देते हैं, आइडल वेरिएंसेस, इसका फॉर्मूला मैं जब लिखूंगा जब मैं सवाल कराऊंगा, क्योंकि सिंपल सा फॉर्मूला है, इनटू तो स्टैंडर्ड रेट से होना है और स्टैंडर्ड रेट इनटू में आइडल आवर। अगर मैं आपसे पूछूं ना अभी, जैसे कि मैंने बोला था 200 और 100, आपने बोला 20 घंटे, तो 20 घंटे को मैं स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई करूंगा जी, हमारा जवाब आ जाएगा। तो मेरे हिसाब से आप मुझे बताइए कि अगर आपको मटेरियल वाला सारा पॉइंट अच्छे से आता है, मटेरियल वाला पॉइंट बिल्कुल क्लियर है, तो क्या आप लेबर वाला पॉइंट कर सकते हैं या नहीं? लेबर वाला पॉइंट कर सकते हैं या नहीं, बताइए। इसी को चार्ट के हिसाब से बनाइएगा, और मैं ऐसा भी करूंगा कि आ, कल इसको थोड़ा सा और मैं मैनेज कर दूंगा चार्ट को, ताकि आपको दिक्कत ना हो। एक ही पेज पे मैं सारे फॉर्मूला देना चाहता हूं आपको पीडीएफ बना के, ताकि बस एग्जाम से पहले आप रिवाइज कर लें। चलिए सर, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करा जाए। ये तो बस फॉर्मूले फॉर्मूले की बात चल रही थी, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस किए जाएं। ये सब तो आपने कर लिया लास्ट क्लास में, ये भी देख लिया। चलिए एक क्वेश्चन आपके सामने है, बड़ा छोटा सा क्वेश्चन है, क्या बोले इस क्वेश्चन के बारे में? आपकी किताब का ही क्वेश्चन कहता है फॉलोइंग इंफॉर्मेशन गिवन, कहता है स्टैंडर्ड आवर गिवन है भैया 15 और स्टैंडर्ड रेट है 4, एक्चुअल डाटा एक्चुअल प्रोडक्शन 1000 हुआ है, एक्चुअल आवर 15,300 लगे हैं, एक्चुअल रेट 3.90 है। तो सर यहां पे स्टैंडर्ड आवर पर यूनिट, तो वही काम करेंगे जैसे हम पहले करते थे। हम पहले डेटा को मैनेज कर लेंगे, हम पहले डेटा को मैनेज कर लेंगे।
बड़ी सीधी सी बात है सर, इस साइड स्टैंडर्ड को लेके चलते हैं और इस साइड एक्चुअल को। क्या क्या लेंगे, क्वांटिटी, तो यहाँ क्वांटिटी तो आएगा नहीं, यहाँ क्वांटिटी की जगह पे क्या आ जाएगा हमारा आवर और रेट और टोटल। यहाँ पे आवर, रेट और टोटल। एक्चुअल में कहता है sir actual production unit, unit को छोड़ो, हमें तो आवर रेट चाहिए। एक्चुअल आवर 15,300 और रेट है 3.90, एक्चुअल और रेट है 3.90। फटाफट से गुना करके बताइए क्या आया, गुना करके बताइए टोटल क्या आता है। स्टैंडर्ड आवर 15,000, अच्छा साक्षी ने देखो 15,000 निकाल भी दिया, मैं तो ये सिखाने वाला था, निकाल लिया। मुझे इसको मल्टीप्लाई करके बताओ क्या आया। भाई जो बच्चे देख भी रहे हैं, चाहे जो बच्चे रिकॉर्डेड देखें, वो भी मल्टीप्लाई करके आगे निकालने की कोशिश करें। कहना है five nine six seven zero, five nine six seven zero, five nine six seven zero, ठीक है सर। अब यहाँ पे एक यूनिट पे हमारा 15 लगता है। अब देखो मैं स्टैंडर्ड आवर्स को ना कन्वर्ट बदलना पड़ता है। एक यूनिट पे हमारा 15 घंटे लगते हैं, 15 घंटे, और हमने बनाए कितने एक्चुअल, तो देखा जाए तो 1000 यूनिट पे 15 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे तो 15,000 घंटे होने चाहिए थे स्टैंडर्ड, और रेट में तो कोई देख ही नहीं सकता, तो 4 तो 60,000। तो सर यहाँ पे मुद्दे की बात क्या है सर, मुद्दे की बात यह है कि जो डेटा हमने प्रिपेयर किया है हमारा 60,000 रुपये टोटल एक्चुअल खर्च, स्टैंडर्ड हमने अंदाजा लगाया कि 60,000 का खर्चा हुआ, लेकिन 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 निकल के क्या आया कि सर 59,670 का खर्चा हुआ। कम भी आ जाना चाहे ज्यादा आ जाना, दोनों ही चीजों को चेक करना होता है। ऐसा नहीं कम हो गया तो चलने दो यार, काम क्या है, स्टैंडर्ड वेरिएंस क्या करेंगे, क्या हटाओ इसे, चलने दो, नहीं, हमें पता होना चाहिए क्या कोर है। तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे आपका लेबर का जो टोटल कॉस्ट आया है उस वेरिएंस की बात कर लेते हैं, लेबर कॉस्ट वेरिएंस। अब देखिए कुछ वर्ड ना मैं अपने हिसाब से बता देता हूँ, मैं देख भी लेता हूँ आपकी किताब में कुछ वर्ड अलग से भी यूज़ किया जा सकता है, तो मैं उसी के हिसाब से लेके चल लेता हूँ आप लोगों के लिए। क्या बोला है सवाल में, तो बोला होगा ना कि क्या निकालना है, नहीं बोला। भाई साहब कहाँ है लेबर, Yes, labour cost, labour rate सही लिखा है। लेबर कॉस्ट शॉर्ट फॉर्म लिख दें एल सी वी। बड़ा सिंपल सी बात है। तो स्टैंडर्ड कॉस्ट हमारा, standard cost minus actual cost, इसको एक और तरीके से डिफाइन कर दो सर, क्या हो सकता है? स्टैंडर्ड आवर इनटू में स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल आवर इनटू में एक्चुअल रेट। बस देखो सवाल में ऐसे ऐसे फॉर्मूला लिख के कंफ्यूज कर देते हैं वो, जबकि बात एक है, सीधी सी बात है भाई फाइव नाइन अगर मैं सीधी से आपसे पूछूं तो बड़ा सिंपल सा बेसिक सा जवाब है, इतना घुमा फिरा के कुछ पढ़ाई को ना हमारा सिस्टम में सीधी सी बात बच्चे से पूछो ना कि भैया साठ हज़ार सोचा था उनसठ हज़ार छः सौ सत्तर लगा तो बता क्या हुआ, तो बोलेगा फ़ायदा हो गया, फेवरेबल कितना, तो साठ हज़ार माइनस उनसठ छः सौ सत्तर, तो सर फेवरेबल आ गया। कितना फेवरेबल आ गया, ये फेवरेबल आ गया सर तीन सौ तीस, ये देखो निकाल भी दिया तीन सौ तीस फेवरेबल, बात खत्म। अब सर इसके अंदर या तो रेट की वजह से फेवरेबल आया या तो फिर आवर्स की वजह से फेवरेबल आया, तो हम निकालेंगे एक एफिशिएंसी और एक निकालेंगे रेट। तो अगला है हमारा labour rate variances. Sir labour rate variances का फॉर्मूला क्या था सर? लेबर रेट के अंदर था आपका स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल रेट इनटू में आपका एक्चुअल आवर, जहां क्वांटिटी था वहां आर आ जाएगा। तो सर स्टैंडर्ड रेट क्या है चार रुपये, एक्चुअल रेट क्या था थ्री पॉइंट नाइन जीरो और इनटू में एक्चुअल आवर क्या है सर पंद्रह हज़ार तीन सौ। यहाँ कितने का वेरिएंसेस आया चेक करो, लेबर कॉस्ट वेरिएंसेस के बाद ये बताओ कितने का वेरिएंसेस आया सर पंद्रह सौ तीस, ये फेवरेबल होगा, ये सर फेवरेबल आ गया, यानी सर यहाँ तो तीन सौ तीस का है, तो यानी रेट में तो हम लेबर से जीत गए कि भैया तेरे को कम दे दिया, लेकिन जैसे ही हमने रेट कम किया होगा तो भैया उसने ज़्यादा घंटे काम, मतलब कि ज़्यादा घंटे लगा दिए काम में। अगला क्या है हमारा लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, क्या फॉर्मूला होगा सर? फॉर्मूला होगा हमारा, अब आवर की बात करेंगे तो क्या स्टैंडर्ड आवर माइनस में एक्चुअल आवर इनटू में स्टैंडर्ड रेट। तो सर इसको सॉल्व करिए, स्टैंडर्ड आवर आपका है पंद्रह हजार, एक्चुअल लग गए पंद्रह हजार तीन सौ और स्टैंडर्ड रेट लगना चाहिए था चार रुपये, तो देखा जाए तो तीन सौ इंटू चार बारह सौ, तो सर बारह सौ एडवर्स। यानी हमने इससे ये पता चल पाया कि लेबर से हमने सस्ते में बार्गेनिंग कर लिया। जैसे मान लो किसी लेबर को पकड़ा, बोला भैया कितना लेगा, दो हज़ार है, दो हज़ार में थोड़ी होता है, ये आठ सौ में कर देगा तू। बोलेगा अच्छा आठ सौ रुपये बोल रहा है, अब दो दिन में करके दिखाऊंगा। तो आ, मतलब कि दो हज़ार के अठारह सौ रुपये की मैं बात करता है, अठारह सौ है। तो लेबर से मैंने बार्गेनिंग कर लिया, लेबर ने भी फिर मनी मन सोचा अब अठारह सौ दिए ना, देखते से दो हज़ार के मैं अब छत्तीस सौ निकालता हूँ, वो दो दिन में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे चेक किया गया, होशियार बंदा होगा तो बोलेगा भैया लेबर को पूरे चार रुपये दे दो, समय पे तो काम करके देगा, तो कम से कम हमारे फेवरेबल में सारी चीज़ें आ जाएगी, चार रुपये दे। और वैसे देखा जाए सब कुछ मिला के तो हमारे फेवरेबल में तो हम चलने भी दे सकते हैं। चलिए एक और सवाल थोड़ा सा मिक्स वाला देख लेते हैं हम। चलिए पहले डेटा बना ले, पहले डेटा बना लेते हैं।